सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे हैं NEET PHYSICS के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हैं, PYQ जिनको कहते हैं आप, इस वर्ड से आप नोन होंगे, उसके क्वेश्चंस अपलोड कर रहे हैं। चैप्टर है electrostatics potential and capacitance. Funda clear होगा चैप्टर का तभी आप इसकी तैयारी कर रहे होंगे, ठीक है। हम एक वीडियो में एक एक क्वेश्चन अपलोड कर रहे हैं जानबूझ करके, नहीं इसलिए नहीं कि नंबर ऑफ वीडियोज बढ़ जाएं, इसलिए कि आप थोड़ा थोड़ा तैयार करते रहें। देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए ये क्वेश्चन PMT 2006 का है। जब तक हम क्वेश्चन पढ़ते हैं तब तक आप दीदारे क्वेश्चन करिए, आपके स्क्रीन पे फ्लैश हो रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि ये parallel plate air capacitor is charge to a potential difference of V volt, यानी कि parallel plate air capacitor है उसको V volt तक चार्ज किया गया, यानी बैटरी लगा दी होगी। अब बैटरी का जो पोटेंशियल होगा, बैटरी ने उसी पोटेंशियल तक उसको चार्ज कर दिया, ठीक है। After disconnecting the charging battery, मतलब अब हमने क्या किया, charging battery को डिस्कनेक्ट कर दिया। तो देखिए जब आप डिस्कनेक्ट कर देते हैं ना, जैसे मान लिया मम्मी ने रोटी बनानी शुरू की, मम्मी को बैटरी मान लीजिए, मम्मी ने रोटी बनानी शुरू की, 25 रोटी बना दी और बाद में मम्मी गुस्सा होकर चली गई किचन से, तो रोटियां तो 25 रहेंगी, यानी कि चार्ज उतना ही रहेगा, चार्ज डिस्टर्ब नहीं करेगा, ठीक है। तो कहते हैं आफ्टर, अरे किसी की मम्मी ये सुन रही हो तो गुस्सा मत होना। After disconnecting the charging battery the distance between the plate of the capacitor is increased using an insulating handle. मतलब कहते हैं बैटरी को किया और बाद में प्लेट जो है ना वो थोड़ा सा खिसका दी। अब खिसकाओगे कैसे, हाथ से पकड़ खिसकाओगे नहीं, तो बोले ऐसी चीज़ से पकड़ के ऐसा हैंडल पकड़ो जिससे वो इंसुलेटिंग हो, ऐसा ना हो चार्ज ट्रांसफर हो जाए, मतलब प्लेट का चार्ज ट्रांसफर ना हो, ये कहना वो चाहते हैं। As the result the potential difference between the plates, तो ये जो प्लेट आपने खिसका दी, थोड़ा सा दूरी बढ़ा दी प्लेटों के बीच की दूरी, तो इसके रिजल्ट से कह रहे हैं कि जो potential difference है वो डिक्रीज हो जाएगा, डज not change होगा, जीरो हो जाएगा या इंक्रीज हो जाएगा। समझने की कोशिश करो। एक्चुअली हुआ यूं कि आप ये parallel plate capacitor था, ठीक है, तो आपने क्या किया, इसको एक बैटरी से जोड़ दिया, एक बैटरी से जोड़ दिया, ठीक है। तो बैटरी ने क्या किया, इसका चार्ज पॉजिटिव कर दिया, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज हो गया और यहाँ पर निगेटिव चार्ज हो गया, ठीक है। और इसके बीच में एक potential difference, जो भी इसका बैटरी का डिफरेंस था वो अप्लाई हो गया, और यहाँ चार्ज क्यू यहाँ पर स्टोर हो गया, ठीक है। तो हम जानते हैं, अब कह क्या रहे हैं कि इसका पोटेंशियल क्या फर्क पड़ेगा, तो हम जानते हैं इसका capacitance का फॉर्मूला क्या होता है, epsilon naught A upon D, क्योंकि भाई मीडियम की बात कर नहीं रहे हैं capacitor के अंदर, तो एयर ही होगी, मान लेते हैं। अगर मीडियम, देखिए जब तक आपसे मीडियम की बात न करें तब तक एयर होगी, मीडियम की बात करेंगे तो देखा जाएगा कि मीडियम क्या कह रहे हैं। अब कह रहे हैं कि हमने क्या किया, हमने इस बैटरी को यहाँ से डिस्कनेक्ट कर दिया, ये फर्स्ट केस है, ठीक है, ये फर्स्ट केस है, फर्स्ट केस है। सेकेंड केस ये कह रहे हैं कि हमने बैटरी को यहाँ से डिस्कनेक्ट कर दिया, हटा दीजिए यहाँ से बैटरी को डिस्कनेक्ट कर दीजिए। अब और प्लेट की दूरी को बढ़ा दिया, अभी प्लेट की दूरी डी हो रही थी, अभी हमने इसकी दूरी को डी डैश कर दिया, तो यानी कि हमने क्या किया, तो सी चेंज हो जाएगा ना, इसका चार्ज तो वही रहेगा, तो चार्ज की हम बात यहाँ फिलहाल तो कर नहीं रहे, करेंगे थोड़ी देर में। तो इसका जो न्यू सी हो जाएगा वो हो जाएगा epsilon naught A upon D dash हो जाएगा। अब चूंकि आपसे, आपसे कह रहे हैं ये कि एज जो डी डैश है वो ग्रेटर देन डी है, जो नई दूरी है वो पहली दूरी से ज़्यादा है, और डी से आप डिवाइड कर रहे हो, इसका मतलब capacitor क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। So C dash is less than C. तो ये तो मुझे मालूम हो गया कि अगर प्लेट की दूरी आप बढ़ा दोगे तो capacitor, capacitance की जो कैपेसिटी होती है वो कम हो जाती है। ये तो क्लियर हो गई बात, ठीक है। कभी-कभी ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब आपसे तो पोटेंशियल की बात कर रहे हैं। अब देखो हमने क्या कहा, आपने जब इसको चार्ज किया ना तो क्यू वही रहेगा, क्यू नहीं चेंज हुआ, लेकिन we change हो गया क्योंकि बैटरी को डिस्कनेक्ट कर दिया आपने। तो अगर हम मान लें कि न्यू पोटेंशियल जो है, न्यू पोटेंशियल वी है, वी डैश है, तो हमने क्यू बराबर सी भी पढ़ा है ना, तो वी डैश की वैल्यू क्या होगी, क्यू वही होगा अपान सी, सी डैश हो जाएगा। और सी डैश की वैल्यू देखिए क्या है, सी डैश डिक्रीज हुआ है ना। देखो पहले क्या था, पहले वी बराबर क्यू अपान सी था फर्स्ट केस में, अब क्या हो गया, वी डैश बराबर क्यू अपान सी डैश। अगर दोनों में रिलेशन निकालना चाहते हैं, चलिए निकाल लो, तो वी अपान वी डैश कर दो, तो Q upon C upon Q upon C dash, तो आपका V upon V dash is equal to C dash upon C हो जाएगा, हो जाएगा ना, आ रहा ना कैमरे में आ रहा। तो अब चूंकि सी डैश कम हो गया है और सी डैश कम होगा तो पोटेंशियल क्या हो जाएगा, ऊपर की चीज कम हुई है तो ऊपर की चीज कम होगी, ध्यान समझिएगा, ऊपर की चीज कम हुई है, हम दो तरीके से मैं समझाऊंगा, ऊपर की चीज कम हुई है तो ऊपर की चीज कम होगी, यानी कि अगर सी डैश कम होगा तो वी कम होगा, यानी वी डैश ज्यादा होगा, तो वी डैश इंक्रीज हो जाएगा, वी डैश क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। एक इस तरीके से समझ लीजिएगा। एक यहां देखिए V dash Q upon C dash है, सी डैश कम हो रहा है ना, तो जब डिनोमिनेटर कम हो रहा है तो ओवरऑल वैल्यू बढ़ जाएगी, तो वी डैश इंक्रीज हो जाएगा। तो यहां से समझ लो या यहां से समझ लो, आपको वहां मैथमेटिकल नहीं लगाना है, तो रफली आपको करके देखना है, समझ में बात आ गई होगी ना।
भाई क्यू तो वही है ना, अब सी डैश कम हो रहा है, कैपेसिटी चेंज कम हो रही है, तो जब इसका डिनोमिनेटर कम हो रहा है तो ओवरऑल वैल्यू बढ़ेगी ना, तो वी डैश इंक्रीज हो जाएगा। ये क्या तरीका हो गया। दूसरा मैंने ये रिलेशन दे दिया, ऊपर है न्यूमरेटर, न्यूमरेटर इधर का कम तो न्यूमरेटर इधर का कम, तो अगर सी डैश कम तो वी कम, इसका मतलब वी डैश ज़्यादा हो गया, तो यानी कि वी डैश क्या होगा, जो न्यू पोटेंशियल होगा वो इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, इसका जो पार्ट आंसर सही है, the D part is correct. तो this question was in PMT 2006. Next in the next video. Thank you.